दिल्ली के पूर्व डिप्टी सी एम Manish Sisodia बीस मार्च तक जेल में रहने वाले हैं। इससे पहले जब उनकी पेशी दिल्ली के राउज एवेन्यू कोर्ट में हुई थी तो उन्होंने सी बी आई की शिकायत जज से कर डाली थी कि उनके साथ मेंटल टॉर्चर किया जा रहा है। सिसोदिया की होली इस बार Tihar Jail में ही मनी। रिपोर्ट्स के मुताबिक इस बीच आम आदमी पार्टी ने आरोप लगाया है कि सिसोदिया को जेल में खूंखार कैदियों के बीच रखा गया है। आपको आशंका है कि उनकी जेल में हत्या भी हो सकती है। दूसरी ओर सत्येंद्र जैन और Manish Sisodia जैसे करीबियों के जेल जाने से दिल्ली के सी एम अरविंद केजरीवाल अकेले पड़ गए हैं। केजरीवाल आज लोकतंत्र बचाने के लिए सात घंटे के ध्यान पर भी बैठ गए। दरअसल Manish Sisodia के जेल जाने को लेकर आम आदमी पार्टी ने केंद्र की मोदी सरकार को घेरा है। पार्टी प्रवक्ता सौरभ भारद्वाज ने कहा है कि बी जे पी सिसोदिया की हत्या करा सकती है। भारद्वाज ने सिसोदिया को जेल भेजने के पीछे मोदी सरकार और बी जे पी का बड़ा षड्यंत्र भी बताया है। यही नहीं, एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान होली के दिन सौरभ भारद्वाज ने कहा कि Manish Sisodia को उन्हें किसी षड्यंत्र के तहत तिहाड़ के जेल नंबर एक में रखा गया है, जबकि ऐसे फर्स्ट ट्रायल वालों को इस जेल में नहीं रखा जाता है। जेल नंबर एक में खतरनाक और हिंसक अपराध ही बंद है और यहां सिसोदिया की जान को खतरा है। यही नहीं, सौरभ भारद्वाज ने कहा कि सिसोदिया को कई इतने खूंखार अपराधियों के बीच रखा है कि जो कि छोटे से इशारे पर उनकी हत्या कर सकते हैं। आप प्रवक्ता ने कहा कि सिसोदिया बी जे पी की राजनीतिक प्रतिद्वंदी है, लेकिन क्या राजनीति में इस तरह की दुश्मनी होती है? उन्होंने आगे कहा कि आप हमें दिल्ली में नहीं हरा पाए, एम सी डी में नहीं हरा पाए, तो क्या इस हार का बदला इस तरह से लेंगे? जानकारों के मुताबिक सौरभ भारद्वाज ने इस पूरे मुद्दे पर प्रधानमंत्री को भी बीच में ले लिया। उन्होंने कहा कि इस मामले में क्यों प्रधानमंत्री चुप्पी साधे हुए हैं? आपको राजनीतिक रूप से नुकसान आप नहीं पहुंचा पा रहे तो जेल में भेज दिया और आप हमारे नेताओं की हत्या के लिए इस तरह के खेल खेल रहे हैं। बता दें कि Manish Sisodia को शराब नीति में घोटाले के आरोप में सी बी आई ने गिरफ्तार किया था। उन्हें सुप्रीम कोर्ट से राहत नहीं मिली थी। इसके बाद हाईकोर्ट ने भी उन्हें जमानत देने से इनकार कर दिया था, जिसके बाद सिसोदिया और सत्येंद्र जैन दोनों ने एक साथ इस्तीफा दिया था। सिसोदिया को बीस मार्च तक न्यायिक हिरासत पर अब भेज दिया गया है। इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। हमारे यूट्यूब चैनल न्यूज़ नेशन पर तमाम विषयों पर खबर उपलब्ध है और भी लेटेस्ट जानकारी के लिए आप हमारी website news nation T V dot com पर विजिट कर सकते हैं। जाते जाते हमारी वीडियोस को लाइक करना और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, ताकि हर न्यूज अपडेट सबसे पहले आप तक पहुंचे।